तो हेलो दोस्तों, कैसे हो सारे? होप करता हूँ सब बहुत बड़े होंगे और बहुत मज़े में होंगे। तो फाइनली एक और रिव्यू वीडियो लेकर आ चुका हूँ और थंबनेल और टाइटल से तो आपको पता चल ही गया है किसकी वीडियो मैं लेकर आया हूँ। तो हाँ भाई, हमारी TVS iQube की है और काफ़ी ज़्यादा चल चुकी है ये गाड़ी और इसमें जो भी है स्पेसिफिकेशंस जो भी भाई को सही लगे हैं, मतलब जो भी इसके बारे में है, एक कस्टमर एज अ कस्टमर वो यूज़ करने के बाद पूरा एक्सपीरियंस अपने साथ शेयर करेंगे। पूरा इसी वीडियो के अंदर आपको मैं अच्छे से दिखा दूंगा, समझा दूंगा। तो भाई को मैं अभी बुला लेता हूँ अपने चैनल पे, पहले मैं अपना इंट्रो दे दूंगा आपको। मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं Electro World. तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाई हमारे चैनल पे आ गए हैं, पहले भाई का इंट्रो करा देता हूँ आपसे। भाई अपना नाम बता दो मुझे।
तनुज चौधरी।
भाई तनुज चौधरी हमारे चैनल पर आ चुके हैं, इन्हीं की ये गाड़ी है TVS iQube S model आप देख रहे हो। इनने इसको अच्छे से चलाया है और इसका पूरा एक्सपीरियंस भाई शेयर करेंगे। तो भाई मुझे ये बता दो आपने ये कहाँ से ली और कब ली?
हाँ, मैंने दुर्गापुरी से ली, ऑनलाइन बुक कराई थी।
अच्छा।
एक महीने में मुझे ये स्कूटी मिल गई और उसके बाद एक सैंतीस की ये मुझको पड़ी है।
अच्छा अच्छा। अच्छा, इसका इसकी एक सैंतीस की आपको पूरी पड़ी है गाड़ी।
हाँ, एक सैंतीस की ये पड़ी है।
सब्सिडी मिली इसकी अभी?
सब्सिडी अभी मिली नहीं है, सत्रह हज़ार के आसपास आनी है।
अच्छा अच्छा, अभी सत्रह हज़ार आनी है इसकी। ठीक है, तो लिए हुए कितना टाइम हो गया है?
हाँ, छः महीने सात महीने करीब हो गए।
अच्छा, छः सात महीने के आसपास हो गया है। तो छः सात महीने हो गए तो मतलब भाई ने इसको अच्छे से चलाया होगा। अब कितना चला लिया वो भी एक बार भाई से बोलूँगा, वो स्क्रीन पे मुझे ऑन करके दिखा देंगे, वो आप लोग देख लेना कि आपको पता चलेगा कितनी गाड़ी चल चुकी है। तो भाई मुझे एक बार पहले ऑन करके दिखा दो और दिखा दो कितनी चल चुकी है गाड़ी अपनी। तो भाई मेरे को बता दो कितनी चल चुकी है गाड़ी एक बार, आप स्क्रीन ऑन चुकी।
हाँ, ये आठ हज़ार आठ हज़ार सतहत्तर चल चुकी है किलोमीटर।
अच्छा, ये देखो यहाँ पर शो हो रहा है ना यहाँ पे, ठीक है।
हाँ जी। हम्म।
ये देखो यहाँ पे दिख भी रहा है, ये इसका पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। मतलब रोशनी में आपको इतना अच्छे से नहीं दिख रहा होगा पर बहुत सही लग रहा है, बहुत सुंदर लगता है देखने में। और काफ़ी बड़ी स्क्रीन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। अभी मैं गाड़ी खड़ी कर देता हूँ, देखो यहाँ पर भी लाइट जल रही है, उसको खड़ी कर देते हैं गाड़ी। और देखिए खड़ी करते ही ये पार्किंग मोड में आ जाती है, मतलब कुछ भी स्क्रीन पर आपको शो नहीं होगा, गाड़ी चलेगी नहीं बिल्कुल भी, कोई भी एस्केलेटर देने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो भाई मुझे आप ज़रा ये बता दो डेली यूज़ में आप इसे कितना चला लेते हो और कौन से मोड में सबसे ज़्यादा चलाते हो आप?
हाँ, हमारी बीस पच्चीस किलोमीटर ये स्कूटी चलती है और ज़्यादा इको मोड में चलती है, नॉर्मल।
अच्छा, आप इको मोड में सबसे ज़्यादा चलाना?
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, मतलब आपके बीस पच्चीस किलोमीटर है तो आप मतलब नॉर्मली पसंद करते हो।
हाँ हाँ जी, हाँ जी।
और वैसे चल कितनी आपने टॉप स्पीड कितनी इसकी चलाई है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट?
हाईएस्ट मैंने इसकी पिचासी नब्बे किलोमीटर की
अच्छा, नब्बे किलोमीटर आपने इसको खींच दिया है, मतलब काफ़ी अच्छी भाई से पता चलता है भाई ने इसकी जो रेंज है काफ़ी तगड़े से निकाली है और स्पीड भी काफ़ी तगड़े से इसको दी है।
हाँ जी।
तो ठीक है, अच्छा है एक्सपीरियंस यार। अब मुझे इसकी बता दो, इसके अपने आपको रेंज कितनी मिल रही है, आप इसको कितने दिन में चार्ज करते हो, कितने किलोमीटर चला लेते हो?
हाँ ये चार घंटे के करीब में चार्ज हो जाती है और ये मेरी तीन ज़ीरो ज़ीरो टू हंड्रेड चार घंटे और ये मेरी तीन दिन के करीब चल जाती है।
अच्छा ज़ीरो टू हंड्रेड चार घंटे में पूरी है। अच्छा। हाँ तो तीन दिन के अप्रोक्स वही मान लो, जैसे कि आप अस्सी किलोमीटर के आसपास मान लो तीन दिन में हो गए तो ठीक है, सौ की तो कंपनी क्लेम करती है, उसके बाद भी, उसके बाद भी अगर बैटरी बच जाती है तीन दिन में भी।
हाँ बीस बीस पच्चीस परसेंट बच जाती है।
अच्छा बीस परसेंट परसेंट बनने के, बचने के बाद भी, उसके बाद भी भाई की इससे चार्जिंग में लगा देते हैं तो काफ़ी अच्छी रेंज निकाल के दे रही है कंपनी। और बाकी तो मॉडल देखने में तो वैसे भी इतना सही लगता है। अच्छा इसके साथ कुछ इंसिडेंट्स हुए, कुछ गिरी विरी है गाड़ी आपसे ये?
हाँ जी एक दो बार गिरी हुई है।
अच्छा गिरी हुई है। वैसे मुझे देख के लग रहा था, पर मैंने सोचा आपसे एक बार पूछ लेता हूँ, देख के डैमेज पता चल रहा है।
हाँ हाँ।
तो ये देखिए, इस जगह पे भी डैमेज देखने को मिल रहा है गाड़ी में। तो भाई ने उसको अच्छे से यूज़ किया है और ढंग से इसे गिराया विराया भी है। तो भाई इसको अभी सर्विसिंग वर्विसिंग आपने नहीं कराई है?
नहीं अभी अभी नहीं कराई अब करानी है तो एक दो दिन।
अच्छा तो तभी आप ये पार्ट्स वार्ट्स भी चेंज कराओ।
पार्ट्स वार्ट्स सब चेंज कराएँगे बिल्कुल नई करके लाएँगे।
अच्छा बिल्कुल नहीं करके लाएंगे भाई इसको। अभी एकदम इसकी हालत इसकी ख़राब करके रखी हुई है भाई ने, सही से इसको यूज़ करा है। और मतलब जो एक इलेक्ट्रिक गाड़ी है ना, इलेक्ट्रिक गाड़ी में जो एक्सपीरियंस है अगर देखा जाए तो जो ट्रू एक्सपीरियंस है वो भाई ने लिया है। मतलब इसको गिराने के बाद भी देख के पता चल रहा है इतनी कोई खास मेजर प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिल रही है गाड़ी में। मतलब मोस्टली गाड़ी में यही होता है कि अगर गाड़ी गिर गई है तो काफ़ी हद तक नुकसान हो जाता है कि मतलब वो चलने लायक कंडीशन में नहीं बचती है। पर इतने स्क्रैचेस देखने के बाद भी मुझे यही लग रहा है कि भाई गाड़ी बहुत दमदार है और अच्छी चल रही है। तो भाई आपने इसको मतलब कितने बंदे बैठ के चलाया है और फ्लाई ओवर पे चढ़ती है तो कैसा क्या एक्सपीरियंस रहता है आपका? मोड वोड चेंज करना पड़ता है आपको?
हाँ दो तीन बंदे आराम से जब भी कहीं जाना हो तो बैठ जाते हो और कोई दिक्कत नहीं होती। जैसी नॉर्मल एक बंदे से चलती है ऐसी तीन बंदे से चलती है।
अच्छा अगर तीन बंदे पे भी बैठे तब भी चढ़ जाती है ये।
जब भी पता नहीं हाँ जब भी पता नहीं लगता हाँ भाई एक ही बैठे है मोड चेंज कर लो पावर मोड कर लो और अच्छी चलती है।
अच्छा पावर मोड करने पे और अच्छी चलने लग जाती है। तो ये चीज़ भी बढ़िया एक्सपीरियंस है मतलब मतलब भाई कह रहे हैं फील नहीं होता है मतलब गाड़ी इससे पता चलता है काफ़ी हैवी है और मजबूत है इस चक्कर में, उसमें फील एकदम बिल्कुल भी नहीं होता है। बाकी इसके मोड वोड्स तो आपको सही लग रहे हैं बिल्कुल?
हाँ एकदम ओके बहुत अच्छी है।
सारे मतलब सही हैं एकदम परफेक्ट है।
सही है एकदम परफेक्ट।
चलो ये चीज़ बहुत बढ़िया बात है। तो भाई मुझे सबसे पहले आप बता दो इसका पिकअप कैसा है, मतलब गाड़ी इतनी अच्छी है चलने में तो उठती कैसी है पिकअप में?
एकदम बहुत अच्छी उठती है एकदम
एकदम मतलब फील हो जाता है गाड़ी चलती है पिकअप होता है।
फील हो जाए हाँ हाँ बहुत अच्छी चलती है।
अच्छा तो भाई इसका मुझे एक बार सस्पेंशन बता दो, जैसे गड्ढे वड्ढे में गाड़ी जाती है तो इसके कैसे सस्पेंशन,
हाँ अच्छे अच्छे सस्पेंशन है कोई मतलब दिक्कत नहीं होती हाँ।
मतलब दिक्कत नहीं होती है, सही है, मतलब मतलब बैठने में पता नहीं चलता गड्ढे से गाड़ी निकलती है।
सही है बहुत बढ़िया। पता नहीं चलती हाँ।
अच्छा और ब्रेक कैसे हैं इसके, मतलब अगर
ब्रेक एकदम स्पीड में चले तो रोकना चाहिए एकदम रुक जाती है।
अच्छा एकदम से रुक जाती है। वैसे इसमें डिस्क ब्रेक दे रखे हैं, जैसे देखा जाए तो डिस्क ब्रेक की वजह से ब्रेकिंग सिस्टम इसका काफ़ी अच्छा हो जाता है। पीछे ड्रम ब्रेक्स दे रखे हैं तो मतलब जो इसका ब्रेकिंग सिस्टम है वो अच्छा बन जाता है। अच्छा गाड़ी बैलेंस कैसा है, मतलब जैसे अगर आप कट what करके अगर गाड़ी निकालते हो तो कैसी है बैलेंस इसकी?
हाँ ठीक है कोई Problem नहीं आती निकाल निकल जाती है हाँ।
मतलब एकदम से निकालना चाहो तो निकल जाती है, ऐसा हिलने डुलने का नहीं है।
हिल हिले नहीं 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 वो कोई सिस्टम नहीं।
अच्छा, वो दिक्कत नहीं होती है आपको। तो भाई भाई ने तो इसका सारा एक्सपीरियंस अभी तक जितना ओवरऑल बताया है, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस बताया भाई। अब तो हो गई थी पॉजिटिव वालों की बात, और अब बात करते हैं इसके नेगेटिव की बात। भाई इतनी अच्छी गाड़ी है तो कुछ तो कमियां तो होंगी ना, कुछ कमियां तो निकालनी होंगी ना, तो उन कमियों के बारे में बात कर लेते हैं। भाई मुझे सबसे पहले इसकी कमी बता दो, आपको क्या कमी लग रही है इसके अंदर?
हाँ कमी तो कुछ नहीं बस एक कमी है इसमें छोटी सी जैसे हम स्पीड में चला रहे हैं एक एक एकदम एक्सीलेटर देते हैं इसको तो एकदम ये ऑटोमेटिक बंद हो जाती है।
अच्छा बता दो मुझे करके कैसे, मतलब आप कैसे। अच्छा, मतलब पूरी गाड़ी एकदम बंद हो जाती है।
पूरी गाड़ी बंद हो जाए फिर आ, आराम से इसको दोबारा स्टार्ट करना पड़ता है मतलब जैसे शुरू से हाँ दोबारा से चालू करनी पड़ती है बस यही कमी है और कोई कमी नहीं है
अच्छा, मतलब फिर से गाड़ी स्टार्ट करके यहाँ से फिर से चालू होती है। अच्छा, तो मतलब यार ये अगर देखा जाए तो एक तरीके से देखा जाए थोड़ी सी मेजर Problem बोल सकते हैं इसको, क्योंकि एकदम से पावर कट ऑफ हो जाना, गाड़ी बंद हो जाना, ये सॉफ्टवेयर ग्लिच हो सकता है। इसको कंपनी सॉफ्टवेयर के थ्रू ठीक कर सकती है। भाई अगर इसे सर्विसिंग पे ले जाओगे तो ये चीज़ बिल्कुल बताना, वो सही करके दे देंगे।
हाँ बिल्कुल ये चीज़ बिल्कुल बताएगा और अब देखते हैं कि सर्विस पे हो जाएगी ठीक। काफ़ी दिन हो गए सर्विस पे गए।
हाँ हो जाएगी, वो दिक्कत नहीं है, काफ़ी अच्छा सर्विस आप कराओगे इसको।
हाँ सर्विस
अच्छा, ऐसा तो नहीं हुआ कभी जैसे चलते हुए गाड़ी एकदम से बंद हो जाए?
हाँ वही वही दिक्कत है बस वही दिक्कत है एकदम पावर कट हो जाती है पूरी।
अच्छा, मतलब वही दिक्कत हो जाती है, एकदम से पूरी पावर कट हो जाती है। तो भाई मतलब अगर देखा जाए तो एक इलेक्ट्रिक गाड़ी में एक सारा सॉफ्टवेयर का ही खेल होता है। अगर सॉफ्टवेयर में कुछ ग्लिच आ रहा है तो इस चीज़ पर कंपनी को ध्यान देना चाहिए और करना चाहिए मतलब। तो भाई यार अगर जब मैंने इसकी बात कर ली, भाई ने मुझे इसकी Problem बता दी है, तो भाई अगर Problem में है तो मुझे ज़रा इसकी वारंटी बता दो, वारंटी कितनी है इसकी गाड़ी की भी?
हाँ वारंटी इसकी तीन साल की और पचास हज़ार किलोमीटर तक की है।
अच्छा, इतनी इसकी वारंटी दे रखी है। तो भाई वारंटी में होने की वजह से आप इसको दिखा सकते हो, मतलब इस जो Problem आ रही है सॉफ्टवेयर की, तो ये चीज़ मुझे लग रही है काफ़ी बड़ी Problem है। इसके बारे में एंड में पूछूंगा आपसे, रेटिंग भी आप देना है इसके बारे में गाड़ी में। तो मुझे एक बात ज़रा बता दो भाई, धोते होते हो इसको, मतलब साफ वाफ करते हो?
हाँ हम कपड़ा नहीं मारते डायरेक्ट पानी मारते हैं और चलाओ।
अच्छा, मतलब कपड़ा मारने का कोई सीन नहीं है, मिट्टी मेहनत कौन करेगा, सीधा पानी मारो।
कपड़ा मारने का कोई सीन नहीं आप आप देख सकते हो पा, पानी मारो और चलाओ।
हाँ मतलब अच्छा, ये चीज़ भाई ने मतलब एकदम देसी स्टाइल में बता दिया कि भाई कपड़ा वपड़ा मारने का कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, सीधा पानी मारो और चलाओ। तो हाँ, पानी आने से बढ़िया गाड़ी साफ भी रहती है, इससे पता भी चलता रहता है कि भाई गाड़ी में कोई Problem वॉब्लम नहीं है। इलेक्ट्रिक गाड़ी है, मस्त हो, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आने वाली है। बाकी इसे पानी वानी में चलाया, जैसे पानी से भरा रहता है।
हाँ हमारे यहाँ तो पानी का ही काम है पानी में ही ज़्यादा चलती है।
अच्छा, पानी में गाड़ी चलती रहती है।
पा, पानी में।
तो भाई जिस हिसाब से इसका बैटरी पैक नीचे लगा हुआ है यहाँ पर इस जगह पर, तो भाई मतलब पानी में चल रही है तो इसके देखो इतना अच्छा बैटरी पैक है कि कोई पानी अभी तक गया नहीं, मोटर भी इसकी नीचे दी हुई है, वहाँ पे भी पानी जाने का अभी तक कोई इशू आया नहीं है। तो ये चीज़ ठीक है, बस एक सॉफ्टवेयर इशू है। तो भाई आप ज़रा इतनी पूरी गाड़ी के बारे में हम अच्छे से बात कर ली, सारे क्वेश्चंस कवर कर लिए हम लोगों ने, पब्लिक के जितने भी मेजर क्वेश्चंस है। तो अब मुझे बता दो भाई इसमें रेटिंग कितनी दोगे आप दस में से?
दस में से इसको मैं आठ आठ के वो, नम, वो दूँगा रेटिंग।
अच्छा, आठ दोगे। तो दो की क्या Problem ऐसी आ रही है जो दो आप नहीं देना चाहोगे?
ये सबसे बड़ी Problem है अगर हम हाई हाईवे पे चल रही है स्पीड में गाड़ी चल रही है तो एकदम ये कट मार जाए तो पीछे से कुछ भी दुर्घटना हो सकती है कुछ भी दुर्घटना हो सकती है।
हाँ। हाँ भाई, ये चीज़ तो भाई Problem है देखने वाली की एकदम से गाड़ी बंद हो जाएगी तो फिर तो दिक्कत हो ही जाएगी, एक्सीडेंट हो सकता है, काफ़ी मेजर Problem है ये चीज़।
हाँ जी कुछ भी हो सकता है।
तो ये मतलब कंपनी को इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। एक ट्रस्टेड ब्रांड है यार आज के टाइम में टीवीएस। तो यार अगर ऐसे ही अगर मतलब देखा जाए तो सेकंड नंबर पे अभी मैंने लास्ट टाइम न्यूज़ भी डाली थी इसकी कि भाई मार्केट में सेकंड नंबर पे ये कम्पीट कर रही है इस टाइम ओला के बाद। तो मतलब अगर लोगों इतना विश्वास कर रहे हैं तो भाई कंपनी को ध्यान देना चाहिए, ऐसे सॉफ्टवेयर इश्यूज नहीं आने चाहिए सारे गाड़ीज़ में। मतलब इस इसके अंदर देखने को मिली है, बाकी का तो पता नहीं, पर ये चीज़ पर ध्यान देना चाहिए, उसे ठीक करके तुरंत से तुरंत देना चाहिए कंपनी को। ठीक है, सॉफ्टवेयर इशूज़ है। बाकी और मैंने सारे क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। अगर इसके बाद भी आपको अगर कोई क्वेरी क्वेश्चन रह जाता है तो आप मुझसे comment बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। और वीडियो अगर यहाँ तक अगर आए हो तो यार अच्छी ही लगी होगी, और अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, और अपने किसी दोस्त को अगर टीवीएस खरीदनी हो तो उसको ये वाली वीडियो पक्का से पक्का शेयर कर देना। और ऐसे ही यूनिक कंटेंट के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.